नमस्कार, मैं हूं अभय कुमार। आप देख रहे हैं अपना खास कार्यक्रम Bihar Samachar. Bihar Samachar में खबरें बिहार की, बातें बिहार की, देश दुनिया की तमाम खबरें जिसे आपको जानना जरूरी है। Bihar Samachar में हम खबर लेते हैं सत्ता के गलियारों से, पंचायत के गलियों से और गांव के चौपालों से, जो आपको रखता है अपडेट, सभी खबरों से कराते हैं रूबरू। तो आज के एपिसोड में हम बिहार कैबिनेट की बैठक में 40 एजेंडों पर लगी मोहर, जिसमें आंगनवाड़ी सेविका सहायिका, वार्ड सदस्यों, जीविका दीदियों, आशा कार्यकर्ता सहित नौकरियों का क्या है हाल और अन्य विभागों को क्या मिला, जिसी के साथ राजनीतिक हलचल और सांस्कृतिक हलचल की बातें बताएंगे। तो Bihar Samachar में हम पहली खबर ले रहे हैं कि बिहार कैबिनेट की 40 एजेंडों पर बैठक में 40 एजेंडों पर मुहर लगाई गई है। सड़क निर्माण विभाग से लेके जीविका दीदी, आंगनबाड़ी सेविका सहायिका की बात की जा रही थी, जिस पर टकटकी लगाए खास करके जीव आंगनबाड़ी सेविका देख रही थी कि आखिर उन्हें क्या मिला है। जो अभी जो चालीस एजेंडे पर मोहर लगाई गई है उसमें अन्य विभागों में तो बहुत कुछ दिया गया है, खास करके इसे चुनावी कैबिनेट बैठक किया जाता है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण यह है कि बिहार में सरकारी नौकरियों, शैक्षणिक संस्थानों में नामांकन में अब 75 प्रतिशत आरक्षण का रास्ता साफ हो गया है। राज्यपाल ने पैंसठ फीसदी आरक्षण बिल को मंजूरी दी, राज्य सरकार ने गजट प्रकाशित कर दिया है। 9 नवंबर को मतलब आज ही विधान मंडल में पारित हुआ था आरक्षण, नौ नवंबर को पारित हुआ था, यह आरक्षण बिल पारित हुआ था, जिसे राज्यपाल ने मंजूरी दे दी है। सभी विभाग आरक्षण अधिनियम के प्रावधानों को लागू करें ताकि लोगों को लाभ मिले, मुख्यमंत्री का यह बयान है। जाति सर्वे के तहत आर्थिक गणना भी कराई जाए कराई थी। हर गरीब परिवार को 2 लाख रुपए देंगे। तो बहुत बड़ा जो अपडेट निकल कर आ रहा है कि बिहार में हर गरीब परिवार को 2 लाख रुपए दिए जाएंगे, बहुत बड़ा यह प्रगति है। अब नजर डालें कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को क्या मिला। लगातार आंदोलन कर रही हैं, बहुत ही उम्मीद थी इस बैठक से, लेकिन अगर आप देखिएगा लिस्ट जो बैठक में बैठक की जो प्रक्रिया है, पूरी प्रक्रिया के देखिएगा तो कहीं भी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका का नाम नहीं आ रहा है, उनके विभाग को का नाम नहीं आ रहा है, महिला स्वास्थ्य का नाम आ ही नहीं रहा है। वहीं दूसरी तरफ अन्य खबरों पर नजर डालें तो बिहार में अब तक 1500 आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को चयन मुक्त किया गया है, जिसके लिए अब बहाली निकालने की बात की जा रही है और बड़े-बड़े अक्षरों में यह निकाला जा रहा है, हेडिंग बन रहा है कि बिहार में बम्पर बहाली।
आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के लिए बम्पर बहाली। तो यह सरकार की कैसी विडंबना है, जरूर आप कमेंट में बताइएगा कि जहां शिक्षकों को नौकरी शिक्षक रहते हुए दी जा रही है, उसे सीटें भरी जा रही है, वहीं यहां जो पहले से जॉब कर रहे हैं, पहले से नौकरी कर रहे हैं, उनको बर्खास्त करके फिर नई बहाली निकाली जा रही है। हालांकि बहुत ही विरोधाभास है आंगनबाड़ी सेविका के संबंध में। अब कह रहे हम चयन मुक्त भी कर रहे हैं और एक तरफ वो मानते हैं कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका नौकरी नहीं करती हैं, मतलब उस कार्यकर्ता है, सामाजिक कार्यकर्ता है, सामाजिक कार्यकर्ता स्वयंसेवी हैं जो पार्ट टाइम काम करते हैं, आज चार घंटे के लिए काम करते हैं, उनको इसका मानदेय दिया जाता है। दूसरी तरफ जब आप वैकेंसी निकालते हैं तो कहते हैं बिहार के महिलाओं के लिए बहुत बड़ा मौका दे रहे हैं आंगनबाड़ी में नौकरी। तो यह विरोधाभास है। इस विरोधाभास के संबंध में आप क्या कहना चाहते थे? और आंगनबाड़ी सेविका सहायिका लगातार आंदोलन कर रही थी, इस बैठक से बहुत उम्मीद थी, लेकिन इस बैठक में उन्हें कुछ नहीं मिला है। और इधर अगर हम बात करें तो बहुत बड़ी खबर यह है जो सब पूरे देश की, पूरे विश्व की नजरें उस पर टिकी हुई है। वो हादसा हुआ है, सुरंग हादसा। तो इकतालीस मजदूरों का जान उत्तरकाशी में फंसा हुआ है एक सुरंग में। तो आज से पांच टीमें पांच जगह ड्रिलिंग शुरू हो गया है। बहुत पहले, दो दिन पहले ही वहाँ एक पाइपलाइन डाला गया था जिससे खाना की सप्लाई, भोजन और पानी की सप्लाई हो रही थी। अड़तालीस घंटे अहम है जो सफलतापूर्वक गुजर गया है और कुछ ही पलों में अब आपके पास या सूचना मिल सकता है कि सारे के सारे मजदूर सुरक्षित बाहर आ गए, वापस आ गए, अपने परिवारों के साथ हैं। और इधर रजौली में मुठभेड़ चल रहा है सुरक्षा बलों के साथ, इसमें यह सूचना आ रही है कि मेजर घायल हो गए हैं और तीन जवान की मौत हो गई है। यह दुखद सूचना आ रही है, लेकिन सारे आतंकवादियों को ढेर कर दिया गया है। तो यह बड़ी खबर है, बहुत बड़ा यह अपडेट आ रहा है। और वहीं कैबिनेट की बैठक की बात करें तो वार्ड सदस्यों को क्या मिला, तो वार्ड सदस्यों के लिए भी किसी प्रकार की कोई सूचना नहीं है। ग्रामीण विकास, <coughs> ग्रामीण पंचायती राज विभाग की अगर वो लिस्ट में देखेंगे जो बैठक की प्रक्रिया में, तो वहाँ सिर्फ एक ही प्रक्रिया में बात हो रही है कि सभी पंचायतों में पंचायत सरकार भवन बनाई जाएगी। सभी पंचायतों में पंचायत सरकार भवन बनाने की बात कही जा रही है और बाकी इसमें कुछ नहीं है। जीविका दीदियों के लिए कुछ नया नहीं है। आशा कार्यकर्ताओं के लिए अलबत्ता है, उनका मानदेय बढ़ाने की बात कही गई है, लेकिन उस पर अभी मोहर नहीं लगा है। और इधर हाई स्कूल में 6060 हेडमास्टर बहाल होंगे। शिक्षा विभाग ने सामान्य प्रशासन विभाग को अधियाचना भेजी है और जब उम्र सीमा इसकी घटाई गई है। जानकारों के अनुसार स्कूलों में पढ़ाने वाले अनुभव की सीमा घटाने की बड़ी संख्या में अभ्यर्थी मिल जाएंगे और अनुभव की संख्या घटाने से, अनुभव सीमा घटाने से बहुत भारी संख्या में अभ्यर्थी मिल जाएंगे, इसलिए उम्र सीमा घटाई गई है, जिसकी अधिसूचना दो माह पहले ही जारी कर जा, की जा चुकी है। पिछले साल बिहार लोक सेवा आयोग के जरिए 6421 हेडमास्टर पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। इसमें से केवल 421 चयनित हुए थे। इनमें भी केवल तीन सौ उनहत्तर ही स्कूलों में योगदान दिया था। राज्य के सभी उत्क्रमित माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालयों में 6060 प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति होगी। इसके लिए शिक्षा विभाग ने मंगलवार को सामान्य प्रशासन विभाग को अधियाचना भेज दी है। तो यह बहुत बड़ा अपडेट है कि अब शिक्षा विभाग में या हाई स्कूलों के शिक्षा विभाग में 6060 हेडमास्टर के लिए रिक्तियां आ गई हैं और जिसकी अधिसूचना भेजी जा चुकी है। और वहीं नालंदा में तैनात पुलिस जवान के साथी के पुलिस जवान ने साथी के बिटकॉइन खाते से 12 लाख रुपए उड़ाए। अवैध कमाई से कर चुका है कर चुका है दुबई तक का सैर। पीड़ित पुलिस जवान पटना के में वीआईपी का बॉडीगार्ड है। यह जालसाजी हुआ है। कई जवानों के साथ ही परिजनों को लगा लगा चूना, लाखों का चूना। बुद्ध बुद्धा कॉलोनी थाने में पुलिस मामले की छानबीन जुटी हुई है। और वहीं नीट का कट ऑफ बढ़ा है। बिहार के स्टूडेंट की सफलता की दर भी बढ़ी है। वहीं कक्षा एक से पाँच तक के पाँच पाँच बच्चों को हर शिक्षक पढ़ाएंगे। हर शिक्षक शिक्षकों का टास्क मिला है कि पांच कमजोर बच्चे को आप पढ़ाइएगा। मिशन दक्ष एक दिसंबर से सत्तर हजार स्कूलों में योजना चलेगी। पच्चीस लाख बच्चों को अप्रैल में परीक्षा लिया जाएगा। फेल होने पर हेडमास्टर व शिक्षकों पर कार्रवाई होगी। अब गुरुजी पर कार्रवाई होगी। नए नियुक्त चार लाख शिक्षक आज से स्कूलों के स्कूलों में पढ़ाएंगे। तो नए नियुक्त हैं जो आज से स्कूलों में पढ़ाएंगे। और एक अन्य मार्ग में मुख्यमंत्री ने अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक किया है। लॉ एंड ऑर्डर कायम रखें, गड़बड़ी करने वालों पर सख्त कार्रवाई करें, Nitish Kumar का यह बयान है। अब पूरे देश में जाति जनगणना कराने के घोषणा करे केंद्र सरकार, विजय चौधरी ने यह मांग किया है। और गया जाने वाले यात्री खड़े थे दस नंबर प्लेटफॉर्म पर, पैसेंजर ट्रेन नौ प्लेट नौ नंबर पर खड़ी हो गई, इसलिए अफरा तफरी मच गई है। जैसा कि आपका को पता है कि छठ पूजा के बाद अब काम पर लौटने वालों की भीड़ है, लेकिन रेलवे की इस लापरवाही के कारण गया स्टेशन पर काफ़ी भगदड़ मच गई थी। छठ घाट से ही फोन और इधर जो लखीसराय हत्याकांड हुआ है उसका लाइनर और हथियार सप्लायर गिरफ्तार हो चुका है। छठ घाट से ही फोन से हत्यारोपी अपने दोस्त को ले जा ले रहा था, दे रहा था पल पल की रिपोर्ट और उसकी खबर भी ले रहा था। 45 मिनट में चार बार बात की, लाइनर और हथियार देने वाला गिरफ्तार हो गया है। और सहरसा से बड़ी खबर आ रही है, ट्रेन पकड़ने जा रहे तीन यात्रियों से लूट, विरोध पर हमला, विरोध पर हमला कर घायल कर दिया गया है। बगहा से खबर आ रही है, दंगल देखने के दौरान भगदड़, छह घायल हो गए हैं। और वहीं मुंगेर से खबर आ रही है, दो एसआई और एक और दो सिपाही भी लाइन हाजिर हुआ है। धरहरा थाना में पुलिस पिटाई से घायल होने का मामला है। और इधर विदेशों से खबरों की बात करें तो 300 फिलिस्तीनियों के बदले 100 बंधक रिहा करने को तैयार है हमास और युद्ध विराम हो चुके हैं। हालांकि जो बाइडन कह रहे हैं, जो बाइडन ने युद्ध विराम के लिए नेतन्याहू को धन्यवाद दिया है और ऐसा माना जा रहा है जो बाइडन पूरा क्रेडिट लेना चाहते हैं कि ये युद्ध विराम उन्होंने ही करवाया है। हालांकि भारत की तरफ लोग टकटकी लगाए देख रहे हैं कि नरेंद्र मोदी चाहे तो इजराइल का युद्ध और हमा इजराइल और हमास के बीच जो युद्ध है उसको बंद करवा सकते हैं। और वहीं बांके बिहारी कॉरिडोर के निर्माण को मंजूरी, पैसे सरकार को लगाने होंगे। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कॉरिडोर बनाने की अंतरिम मंजूरी दे दी है। राम मंदिर के बाद, अयोध्या कॉरिडोर के बाद अब बांके बिहारी कॉरिडोर निर्माण का भी रास्ता साफ हो गया है, हालांकि कोर्ट के ही माध्यम से। तो दोस्तों यह थी वो तमाम खबरें, लेकिन आप लोगों से गुजारिश है, आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।